स्वागत है हकीम साब तन्यवाद हकीम साब जाना चाहूंगी आप जो रॉम मटीरियल यहां पर दर्शकों को बताते हैं बहुत सारे दर्शक जो हैं अब शिकायद करने लगे हैं कि रॉम मटीरियल मिलते नहीं हैं बहुत जद्धो जहत उन्हें करनी पड़ती है असलिए नक उपनिया रक्ति है और नकली तो हर दुकान पर मिलते हैं अब काफी लोगों ने नकली भी ले लिए तो असली चीज अच्छी चीज के लिए हमेशा कर रहा है कि उसकी तोड़ी किलत रहती है मुश्किल से मिलती है लेकिन असली मिलने पर हम असली फायदा उठा सकते हैं यह अगर हमें दूद की जरूरत है तो हम पानी से काम नहीं चला सकते हैं इसी तरह नकली और असली का फर्क होता है और मैं बताता हूं तो फिर लोग लखने लगते हैं चोटे दुकानदार भी क्यों डिमांड आती है और हम भी पूरी नहीं कर पाते हैं इंतजार करना पड़ता ह दस दिन, पंदरा दिन, बीज दिन भी लग जाते हैं लेकिन हमारे पास से असली जाता है अकेम साब कभी हमने नहीं सुना के जैतुन का सिर्का भी होता है तो यह जो सिर्का होता है क्या आम व्यक्ति से अपने घर में भी बना सकता है या फिर यह मिलने में इसलिए भी इप्रेचर चाहिए फिर कि जो चीज बहरत में पैदा नहीं होती है तो बहार से लाने पड़ती है बलकुन तो महँगी पड़ती है यह जः का भी सबसे महगा है जी और सबसे फाइदे बंदे विश्व में ऐसा सिर्का कोई नहीं जी और इसको क्योंकि लोग बनाते हैं सिर्के रस के रस मीठा होता है अंगूर का बनाते हैं वो मीठा होता है जामन का बनाते हैं वो मीठा होता है वो आसानी से मिल भी जाता है और आसानी से साड़ भी जाता है लेकिन क्योंकि यह अलोवीरा और जैतुन क्योंकि मीठा नहीं होता तो इसको इसका प्रोसेस बहुत ज्यादा है दूसरे सिर्के अगर तीन महिने में त्यार होते तो इसमें एक साल भी लग सकता है तो बिलकुदर्श को देखी तभी तो आप लोग को बार-बार होते हैं उनी से ही युनानी दवाईयां बनती है दर्श को जब आप लोगे समझ जाएंगे कि हां हमें युनानी ट्रीटमेंट लेना है अरवेज से जुनना है नुसके हमें जानना है तो निश्विती ये बात आप लोग समझ लीजे आपका कोई भी रोग जर से खत्म हो सक है बाकी लाइफ का रक्रम चल रहा है हकीम सहाब आप सभी के साथ लाइफ जुड़े हुए है पोन उठाइए नमर्स पर कॉल कीजिए अगर आप लोग सीधा उनसे लाइफ बात करना चाहते हैं यह बात कर लिते हैं पहले कॉलर से हमारे साथ श्रीला है राजिस्थान से स् ऑला यह जा अफंजी बोलिए मैं मुझे नहीं आती विल्कुल बूख नहीं दगते हैं कब से लिए फीर की गड़िये साथ दुटिकरा देते हैं फेर वर दो की शीला जी एज और बता दीजे अपनी अच्छा बहुत कम उमर है आपकी और इस खदर परिशानी मैं आपको एक ऐसा नुसका बताता हूं जिससे आप नॉर्बल रहने लगेंगे और नीन भी खूब आएगी और हुस्पिटलाइज भी नहीं होना पड़ेगा देखिए जैत जैतुन का सिरका आता है वेने अगर जैतुन का ये तीन चमच दिन में नाच्टे के बाद तीन चमच रात को आप पानी में मिला कर पीए काफी तेज होता है ये तो पानी में मिलकर हलका हो जाता है तो दो बार पियां आपको अच्छी नीन आएगी सुकून बहुत में लग और वफलत की नींद आएगी और अगर लगातार ले तो आपकी तब्यत पूरी तरह ठीक होना मुम्किन है तो बिल्कुल अगर इन्हे कोई युनानी दवा सजेस्ट करने हो तो वो क्या कुछ हो सकती है हकीम साथ यह शिर्का ले सकते हैं और यह युनानी दवा ही है बतलब है सकते हैं जिसे अख्रोट प्राश माजून एक टाइम या दो टाइम आप लिया करें इससे भी हमारे दिमाग को बड़ा सुकून और तक्वियत ताकत मिलती है और हम नॉर्मल हो सकते हैं नेक्स्ट कॉलर ने इलाबाद से पंकज हमारे साथ स्वागत है पंकज जी नमस्कार हमारे भॉल जो بहुत ज्यादा ज्र रहा है मेरा बाल पदला ज्र रहा है ज्ड़ रहा है मेरे हैज blendर 10 साल यही से फिक्र कर लीजwd अपने बालों की और एक बड़ा अच्छा नस्खा है देखे बालों का बच्चियों को भी बहुत प्राबलम होती है आपकी उमर की और लड़कों को तो ज़्यादा परवन ही होती है आप ही करने है देखे एक आता है गाउन मौरिंगा और सफेद गाउन मौरिंगा सफेद यानि वाइट इल्लाल आप ले लीजे और इसको बना लीजे और आदा गिराम एक नारियल पानी में मिलाकर रोजान पिया करिए बाल ऐसे के समाले ना जाएं मैं भी लेता हूं अब तो कभी कभी लेता हूं बुड़ा हो गया हूं लेकिन बाल आखरी सांस तक हमारे खूब रहते हैं ऐसा मेरा जैसा कि आपने बताया बहुत समय से यह दिक्कत परिशानी आ रही है और शायद आपको यह भी लगता होगा कि कहीं मेरे सर से सारे बाल तो नहीं चले जाएंगे गंजेपन का मैं शिकार तो नहीं हो जाऊंगा और आपकी एज इतनी कम है तो आपसे कहना चाहूंगी जी जुड़े हैं स्वागत है आपका जी नमस्कार कहां से बात कर रहें एंपी से जी आपका सवाल यह असलाम आपके मिजाद कैसे हैं व्याद बड़ी दूआ है आपकी बड़ा शीरवात बताएं क्या सवाल है मेरा चाहना पड़ता है सॉड़ कि यह जो आप वेस्टन वेस्टन चारियर का बोलते हैं वेस्टन चाहरेट का यूशनमना का जो भोलते हैं तो इसके अंदर कुछ लोग ऐसे भी आहलात जिनके होते हैं जो मुहियां नहीं करवा सकते ओ तो इसके बिदर कोई मतलब जो सके तो बन हिजवत उसके अगर बन तो उसमें जो आदनी वह असानी हो जा आए ठीक ठीक सही कह रहे हैं हम एक्छली आपने बड़ी डीप बात कही और इस टायलेट को कभी इंडिया में पसंद नहीं किया गया और मैं भी नहीं पसंद करता लेकिन जो आने वाला मर्ज है यह ह हम जब उकणूं बैटते हैं ना जमीन में तो हमारे कमर में अगर दर्द है या घुटनों में तो दवा जो काम करती है जितना भी फाइदा पहुचाती है जित रोजाना उतना ही वो खतम हो जाता है तो इसके लिए वेस्टन टॉयलेट की ज़र्वत होती है अच्छा वेस् जबता है ऐसा मेरा तजर्वा है मैंने बहुत सारे लगवाए अपने घर में तो बहुत ज़्यादा खर्च नहीं है अच्छा हर घर में एक बुजर्ग होता है अगर आप नहीं तो आपके बुजर्गों के लिए जरूरी है और जो लोग भारी है या जिनका पेट है उनको बहुत दुश्वारी होती है वहाँ बैठने में बैठने में बुजर्ग दवा एक हद तक काम करती है यूनानी दवा जो है वो वैसे ही जरा जरा सा फाइदा रोस करती है अगर इंग्लिश दवा आदमी खाले तो बातरूम जा सकता है लेकिन यूनानी दवा तो जरा सा फा फाइदा होगा किस चीज से नुकसान होगा बाकि उसकी मर्जी है फाइदा उससे भी होगा जिसके ज़र में वेस्टेंट नहीं होगा लेकिन उसको देर भूत लग जाती है और इंसान बड़ा बेसबरा है शिकायत करने लगता है तो इसलिए मैं अक्सर यह बात कह देता हूं जी नेक्स्ट शॉलर है उदापूर से प्रीती हमारे साथ स्वागत है प्रीती जी नमस्कार यह मैं पूछ रहे आपका सो आरहे है मैं टीबी कर अभी जी जी तो टॉक्टर साब चे यह पूछा चाती नेरा वेटा है दस साल का लिए तो वो टॉलेट करता है हर आदा गंट है तो क्या प्राउबलम है मैं दस साल का बच्चा ठीक हैं देखिये ना प्राउबलम तो वह उसका पेट की है और पेट इससे ठीक हो जाता है जिसके मैं इसका बता रहा हूँ पृता प्रीती वीशिता जी दिखिये एक गउंद आता है मैं अकशर Gond بتاتا हूँ, नमक बताता हूँ लोग सोचते भी है क्या क्या बताता है यह Gond आता है बदाम का याद रखें बदाम का Gond और वो ले लीजे सटा ही आता है, सौ ग्राम खरीद लीजे, और इसको ग्राइंडर में करेंगे तो पाउडर बन जाएगा तो इसका आधा ग्राम पानी में मिला कर पिला दे दिल में एक बार और एक यी बार देते रहें जब ये बच्चा ठीक हो जाए तो उसको रोग दे और इससे उसको बच्चे को फायदा होना मुम्किन है जी नेक्स कॉलर है जैपुर से हमारे साथ रेखा स्वागते रेखा जी नमस्कार नमस्कार बताइए मेरी बेटी है मैडम और उसको कैंसर हुआ था ब्रेस्ट कैंसर दो तीन साल हो गए हैं और वैसे तो ठीक है दवाई उसकी चल रही है मगर उसे वीक्नेस बहुत रहती है और इस दवाईयों के असर की कारण चाम तक जो है वो बिलकुल लख्ट हो जाती है तो उसकी इम्मिनिटी और इन्हें जो वीक्नेस कम करने की मुझे इस दवाईयों चीक है उम्र बता दीजे बच्ची की उम्र थाइटी एट जो देखिए आप बहुत चिंतित होंगी और उसका हमेशा खया लखना पड़ेगा जब तक आप जिन्दा हैं उसकी फिकर करेंगी ये मा का दिल होता है जो मानता नहीं है और इम्मिनिटी हर आदमे में स्टॉंग होनी ही चाहिए आज तो मैं क्या और बच्ची किया उसको तो स्टॉंग जरूरत है और आप भी लिजे जिसको भी इस वक्त इस लायक है कि इम्मिनिटी की एक खुराग भी ले सकता है तो चाहे वो एक रोटी कम करके एक इम्मिनिटी की खुराग जरूर का है माजून आर केर सुबा और शाम एक एक चमच गरम पानी से दिया करें और मेरी तरो से बच्ची को किई है कि जितना गरम पानी पी सके वैसे पांच गिलास तो मैं अक्सर सब को कहता हूं लेकिन ये बच्ची खास है ये इस से ज़्यादा पिए तो बहुत अच्छा है इस जितना पानी पिएगी गरम इतना इसको आने वाले में यह इस बीमारी यानि कैसा जैसे बीमारी के दुबारा ना होने के चांस रहेंगे पानी पिया करें और माजुन आरकेर खाएं और सब लोग खाओ जितने लोग मेरी बास सुन रहे हैं इम्मिनिटी के खुराग जरूर लीजिए ताके जिन्दगी कायम रहे एंपी से अगल जी आदाव मेरे को जाद साब से बात करने थी जी मैं बात कर रहा हूं फर्माईए अच्छा नमस्कार सच जी आदाव मेरे को सारे एक बीपी किया है हाई ब्लड प्रेसर है और शीने के सामने जलन रहती है तो कुछ भी खाता किता हूं जैसे खाना बगेरा या चाए बगे होती है और लिखने से जादा मेसूस होती है था ठीकी ठीकी तो देखिए एक डसका ऐसे लोगों के लिए जिनको ऐसी डिटी की प्रावलम और सीने पैसा जैसे कुछ रखा हुआ है ब्लेट प्रेशर भी है तो हाट का भी परिशानी ब्लेट प्रेशर मतलब हाट का मरीज य यसे लोगों को ये नुस्का लेना चाहिएए इससे मर्स को निजाध मिलती अझाए और यह लिए है दिखिए बहुत आसान मुष्किल यवे बनाने में आपको खुद बनाना है नीवू का रस निकाले एक लिटर अद्रक का रस एक लिटर और लहसन का रस एक लिटर एक लि आने वाले वक्तों में आपको बीपी से भी निजात मिलेगी और फौरी तोर पर ये पेट के लिए बहुत फाइदे मन्द है आपकी असीडिटी के लिए और दूसरे मर्स के लिए यहां तक कि जिनको हार्ट ब्लॉकिज हो गया वो भी इसको पिए हार्ट ब्लॉकिज बगार आपरेशन के भी इस निस्खे के जरीए खुल सकता है और बहुत बड़ी परिशानी और बहुत ज्यादा पैसा खर्च होने से भी आपको फाइदा मिल सकता है जी